मोस्टली पेशेंट्स ये सोचते हैं कि hiprepleacementsurgery जब होगी तब तो नहीं पता लगेगा क्योंकि surgery anesthesia में होगी, लेकिन जब anesthesia का अफेक्ट जाएगा तब मुझे बहुत पेन होने वाला है। फ्रेंड्स, अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि पहले 24 घंटे के अंदर पेशेंट कैसा फील करता है hiprepleacementsurgery के बाद। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम dr pankajwalecha है और मैं दिल्ली में एक hip and knee replacement surgeon हूं और पिछले 20 सालों में हमने 4000 से भी ज़्यादा hip and knee replacement के पेशेंट्स को उनकी नॉर्मल लाइफ में वापस जाने में हेल्प किया है। आइए फ्रेंड्स जानते हैं कि क्या होता है first 24 hours after hip replacement surgery. So mostly patients सोचते हैं कि जब anesthesia का असर जाएगा बहुत पेन होगा। ऐसा नहीं है। Do you know how my patients feel when I meet them after the surgery? जब anesthesia का अफेक्ट जा चुका होता है, they are smiling, they are excited, they are pain free. आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है? सबसे बड़ा रीज़न ये है कि उनको लगता है कि surgery के बाद बहुत दर्द होने वाला है और दर्द नहीं होता। इनफैक्ट जो Avascular Necrosis का दर्द होता है ना, वो ख़त्म हो चुका होता है आपकी लाइफ से फॉर एवर। AVN का पेन जब आप हिप को बेंड कर रहे हो, चल रहे हो, काम कर रहे हो, हर समय आपको परेशान करता है and that pain is gone like this. You had that pain before the surgery and you don't have it after the surgery. इससे इतनी एक्साइटमेंट और इतनी खुशी होती है पेशेंट्स के चेहरे पे कि मेरा भी मन खुश हो जाता है उनको देख के। Patients will usually tell me कि सर कुछ भी नहीं है, मुझे तो बहुत कंफर्टेबल हूँ मैं तो। This is the first thing I hear from my patients. और दूसरा, जब हम पेशेंट्स को बताते हैं कि आपकी surgery बहुत अच्छी हुई, surgery was successful, it went as per the plan, ये भी एक बहुत ही रिलीविंग फैक्टर होता है पेशेंट के लिए। यूजुअली बहुत सारे पेशेंट्स बहुत सालों से ये सोच रहे होते हैं, भाई मैं hip replacement करूं कि ना करूं, मैं surgery करूं कि ना करूं, कुछ कॉम्प्लिकेशन तो नहीं हो जाएगा। एंड व्हेन दे हियर कि surgery अच्छी हो गई, व्हेन दे नो कि वो AVN को पीछे छोड़ के अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, that is how my patients feel happy and excited. So this is the first feeling. दर्द नहीं होती फर्स्ट फीलिंग की बहुत दर्द हो रहा है। इनफैक्ट पेशेंट्स मुझे ये बताते हैं कि सर सिर्फ स्ट्रेच लग रहा है मुझे, जहां मेरा ऑपरेशन हुआ है ना उस एरिया में थोड़ा सा स्ट्रेच फील कर रहा हूँ जब मैं नी को बेंड कर रहा हूँ, हिप को बेंड कर रहा हूँ। तो ये तो पेशेंट की फीलिंग होती है। और दूसरी चीज़ होती है कि क्या-क्या लैंडमार्क्स आप अचीव कर लेते हो, क्या-क्या काम आप कर पाते हो फर्स्ट 24 आवर्स में। आइए वो भी देखते हैं। सो, पहले 24 घंटे में एज सून एज anesthesia का इफेक्ट जाता है, सबसे पहली चीज़ हम चेक करते हैं कि पेशेंट की टो मूवमेंट्स हैं कि नहीं, यानी कि पैर का पंजा ऊपर नीचे कर पा रहे हैं कि नहीं पेशेंट। इससे हमें पता लगता है कि पेशेंट की सायटिक नर्व ठीक है और कोई भी सायटिक नर्व पे स्ट्रेच नहीं हुआ है hiprepleacementsurgery के दौरान। मोस्टली पेशेंट्स अपने हिप और नी को ऑपरेटेड साइड पे कंफर्टेबली जितना बेंड कर पाएँ उतना हम उनको अलाउ करते हैं। मैंने देखा है बहुत सारे पेशेंट्स कंफर्टेबली अपने ऑपोजिट हिप यानी कि जो नॉर्मल हिप है उसके बराबर भी अपने हिप को बेंड कर पाते हैं। बट सब पेशेंट्स ऐसे नहीं होते, कुछ पेशेंट्स थोड़ा कम कर पाते हैं और कुछ पेशेंट्स अच्छे से कर पाते हैं। एंड इसके अंदर चिंता की कोई बात नहीं है, अगर आप पूरा नहीं बेंड कर पा रहे हो, जितना आपसे कंफर्टेबली हो रहा है उतना अलाउड होता है फ्रॉम द टाइम जब आपको मसल पावर आ गई। तीसरी चीज़ होती है कि हम पेशेंट्स को साइड टर्न लेना अलाउ करते हैं, यानी कि जैसे ही टांग में पावर आ गई तो थोड़ी सी असिस्टेंस के साथ, थोड़ी सी हेल्प के साथ पेशेंट्स को हम साइड टर्न करा सकते हैं surgery के 2-3-4 घंटे के बाद ही। डिपेंड्स पेशेंट टू पेशेंट, कुछ पेशेंट 2 घंटे में भी कर लेते हैं, उनकी पावर आ जाए तो, कुछ पेशेंट 3-4 घंटे में भी करते हैं। पर ये फर्स्ट जो मैं राउंड लेता हूँ ना surgery के बाद, यानी कि मैंने आपकी surgery करी और अब बाहर आप ऑब्जर्वेशन में आ गए जहाँ पर और डॉक्टर्स और नर्सेज और मेरी टीम होती है आपको ऑब्जर्व करने के लिए, और जब तक मैं दूसरी surgery करके बाहर आता हूँ तब तक मोस्टली पेशेंट्स की लेग की मूवमेंट्स आ चुकी होती हैं, टो मूवमेंट्स आ चुकी होती हैं and they are ready to take a side turn. In fact हम अपने पेशेंट्स को एनकरेज करते हैं कि आप रात को करवट लेके सो जाओ आराम से, क्योंकि सीधा लेटे लेटे कमर दर्द हो जाती है बहुत पेशेंट्स की। और हम एक पोजीशन में कहाँ लेट सकते हैं, अगर मैं भी लेटा हूँ एक पोजीशन में तो थोड़ी थोड़ी देर में मैं पोजीशन चेंज करना चाहूँगा, उससे कंफर्टेबल रहते हैं हम। ये चीज़ हमें समझनी ज़रूरी है कि surgery के बाद जितनी जल्दी हो सके हम चाहते हैं पेशेंट अपने नॉर्मल रूटीन में जाए। नॉर्मल रूटीन में जाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात और क्या होती है कि आप खड़े होकर चल पाओ। तो हमारी टीम, मेरी फिजियो टीम को स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि अगर पेशेंट की पावर जैसे ही वापस आई, अगर पेशेंट कंफर्टेबल है, पेशेंट को बैठने में, पैर लटका के बैठने में कोई चक्कर वगैरह नहीं आ रहे हैं या खड़े होने में वॉकर के साथ चक्कर नहीं आ रहे हैं, तो उनको चला दो। और जिन पेशेंट्स की बोन क्वालिटी अच्छी होती है उनको तो चलने में बहुत अच्छा लगता है। इनफैक्ट वो मुझे रुक के ये पूछते हैं कि सर क्या मैं वॉकर छोड़ दूँ, इज इट ओके, मैं बिना वॉकर के चल लूँ क्या? रिसेंटली हमारे पास पुणे के एक पेशेंट आए थे, he said this thing to me, बहुत अच्छा लगा मुझे भी। तो हम स्लाइट सपोर्ट देके हैंड का पेशेंट्स को वॉक कराते हैं। तो जिन पेशेंट्स की बोन क्वालिटी अच्छी होती है ना, उन पेशेंट्स को हम सेम डे surgery के तीन से चार घंटे में पूरा वजन डाल के चलना अलाउ करते हैं। पर सब पेशेंट्स की नहीं होती बोन क्वालिटी ठीक, कुछ पेशेंट्स की बोन क्वालिटी पुअर होती है, हड्डी कमजोर होती है, जो लोग स्मोकिंग करते हैं, जो लोग बहुत अल्कोहल लेते हैं, उनकी बोन क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। तो उनको हम बोलते हैं कोई बात नहीं, आप चलो वॉकर लेके चलो, थोड़ा वेट पैर पे डाल लो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट और थोड़ा वेट अपने वॉकर के जरिए अपने हाथों पे ले लो। बट वी मेक श्योर कि हर patient within first twenty four hours walk करे, खड़ा होके चले। उससे हमको ये भी फायदा होता है कि जो नसें होती हैं हमारी पैर की, उनमें खून क्लॉट नहीं होता है, ब्लड क्लॉट नहीं होता है। और मैंने अपने एक वीडियो में complications of hip replacement surgery के बारे में डिटेल में बात की, आप उस लाइव प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, ऊपर लिंक है, उसको क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। Let's move further. So mostly patients कुछ स्टेप्स चलने के बाद जब वापस अपने बेड की तरफ मूव करते हैं तो हम उनको चेयर सिटिंग भी कराते हैं, यानी कि आप अपनी कुर्सी पे बैठ जाओ, देखो बैठने में कैसा लग रहा है। And then we also encourage them to get up from the chair on their own. ये एक्टिविटी करने से उनको अगले दिन चेयर कमोड यूज करने में भी बहुत ज़्यादा आसानी होती है, क्योंकि अगले दिन आप वॉशरूम जब जाएंगे वो बेड पे नहीं होगा, you will go to the washroom, आप वहां बैठोगे, चेयर कमोड यूज करोगे and that way you will be comfortable. और जब ये पूरी एक्टिविटी कंप्लीट होती है ना, I can tell you they have feeling of unbelievable happiness. उनको ऐसा लग रहा होता है क्या मतलब मैंने कमाल ही कर दिया है। तो मेरी सुबह surgery, जब मैं गया surgery के लिए तो मैं लंगड़ा के चल रहा था, मेरे को बहुत दर्द था, मेरे ग्रॉइन में पेन था, मेरे हिप में पेन था, मेरी टांग छोटी बड़ी थी, और अब सडनली मेरी लेग भी इक्वल लग रही है, मेरे को वो वाला पेन भी नहीं है, थोड़ा स्ट्रेच पेन है, भाई ये तो पता है ये टेम्परेरी है, surgery के जगह पे जहाँ कट लगा है वहाँ का पेन है, ये तो चला जाएगा।
तो this is a feeling of excitement, this is a feeling of happiness. तो फ्रेंड्स, दर्द नहीं होता surgery के बाद, एक्साइटमेंट होती है, हैप्पीनेस होती है, खुशी होती है एक नई ज़िंदगी शुरू करने की, जिसमें कि आप पेन फ्री तरीके से अपनी सारी एक्टिविटीज़ कर पाओगे, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर पाओगे, and this all happens in first 24 hours. I hope you found this video useful, और ऐसे ही और यूजफुल कंटेंट के लिए, hip replacement के बारे में लेटेस्ट जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, and I will see you in the next video now.